जहीं दोस्त जैसे कि हम आपको कटप के वीडियो में बताये थे कि आपका हम एक महिना का वर्काउट या पंदर दिन का वर्काउट हम अपने चैनल के माध्यन से बताएंगे तो मैं एथलिट मंटू नेशनल प्लेयर और यह जो वर्काउट त्यार किया गया है मेरे द्वारा और नेशनल प्लेयर त्यार किया गया है 100% आप यह वर्काउट किजिएगा एक सब्ता किजिएगा तो आपको पता चलने लगा कि आपने इंप्रोव्मेंट हुआ कि नहीं हुआ तो आप पहले एक सब्ता किजिए और इसी को दुछरे सब्ता भी दोहराईए 15 दिन और फिर प्रेक्टिस करते हैं उनको भी मैं यही वर्काउट करवाता हूं तो आप बाहर कहीं पर प्रेक्टिस कर रहा है तो आप यह वर्काउट करके देखिए मैं गारांटी देता हूं कि आपका जो रुनिंग है 40-50 नमर उठाने लाइक जरूर होगा हां साथियों लेकिन आपको को मेहनत करना है नहीं कि बस ऐसे ही वर्काउट करना है आपको इसमें मैं टैनिंग भी बताऊंगा रेस्ट भी बताऊंगा कि कि इतना आपको रेस्ट करना है इसमें गरिक नमीयर के सब्सक्राइकें बस उनको यह पता है कि slow fast 100 meter slow 100 meter fast यह नहीं पाटले क्या होता है मैं इस वीडियो में अच्छे से बताऊंगा तो जो भी वर्काउट मैं अभी बताऊंगा आपको फॉलो करना है और 100% आप फॉलो किजिए आप मध्य निश्यद में गारंटी है कि आप 40-50 नमर अराम से कि मैं इसमें दिया हूँ जो कि आपको एक सब्ता में आपको पता चलेगा कि मेरा इंप्रूमेंट क्या हुआ उसी के हिसाब से आपको यहीं वर्काउट 15 दिन करना है ठीक है और 15 दिन के बाद मैं फिर से आपको एक नय वर्काउट के साथ हाँगा अपने वीडियो चैनल क कि मादियन से तो आप हमारे वर्काउट को फॉलो करिए और ऐसे ही आपको हमेशा मधिनी सित्क के लिए नहीं आगे जो भरती आने वाली है सबसे पहले मंडे को आपको जो वरक आउट करना है वो 400 का 8 120 मिटर का लाश्ट में पहले में पहला सनक्था में पंद्रा लगाना मंडे कों और याज और पर लाश्टन सी करना über तो आप अट दाउन्जा अगर आप चाहे तो 25 से 30 नंट आप लगाना है और सामें हमें पर आप वाले सब्ता का उसके बाद आपको दूसरा सब्ता में और काम करना है ठीक है और थ्रज्डे को तो 600 का 3 repetition, 300 का 3 repetition, 600 का repetition लगाने पर आपको 2 minutes rest करना है और 300 में आपको 15 minutes rest करना है और सामने आपका rest रहेगा, क्योंकि इसमें 600 और 300 repetition डाला गया है rest भी आपका body का recovery भी बहुत जरूरी है और Friday को आपको सुवा में 30 minutes pace running करना है या तो आप ground दे कीजिए या तो आप road दे कीजिए 30 मिट आपको फ्रेसंडिंग करना है और सामने 400 का 4, 200 का 4 जिसमें से 400 में 1 मिट आपको रेस्ट करना है और 200 में 30 सेकंड रेस्ट करना है ठीक है तो आप ये workout follow कीजिए और Saturday को आपको फाटलेक ट्रेनिंग करना है slow fast तो आपको सबसे पहले हम बता दे कि आपको फाटलेक ट्रेनिंग कहते किसको तो slow fast ऐसे नहीं कि 100 मिटर भागे 200 मिटर भागे 300 मिटर भागे नहीं कि मंदारी से कीजिएगा 100 परसेंट आपको सक्सेज मिलेगा अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप मेरे पास आईए जरूर इतना गारांटी देता हूं कि इतना वर्काउट हम अपने आग के सामने रख के आपको करवा दे तो आप आराम से गारांटी देता हूं कि 40-50 नमर माक्स अराम से उठाईएगा मत दिन से दने अगर आप 40-50 नमर मत दिन से नहीं उठाते बाबुत आपका अप मेरिट से बाहर हो सकते ठीक है तो आप यह वर्काउट पूलो करें जो वर्काउट में अभी पूरा बताया यह एक सब्ता का है और दूसरे सब्ता में आपको क् ठीक है पहले आप एक सब्ता कीजिए आपका परफोर्मेंस आप रूपी चढ़ेगा ऐसा नहीं की नहीं चढ़ेगा यह वर्काउट ही ऐसा त्यार किया गया है सुबह और साम तो उन्हों का वर्काउट है और हाई जम और गोला का आपका प्रेक्टिस करना है तो आईए हम हमारे एकेडमी में एदम कराया जाएगा और गारांटी के साथ कराया जाएगा मेरे एकेडमी में हिमांसु सर जो किस्टेट प्लियर है वह भी वर्काउट करवाते हैं और मैं नेशनल प्लियर मंटु कुमार मैं भी वर्काउट करवाता हूं ऐसा नहीं है कि मैं नेशनल प देप का देढ़ देखा फिजल का 10 दिन बचेगा को आपको वर कॉट लगा bulbs का दश दिन का वर कॉट वर्कावट यहाइगा क्योंकि लास्ट का वर कॉट रहता है वहाइद्यमंद रहता है और वह करना बहुत बहुत जरूरी है ठीक है और डाइट प्लान भी मैं बताऊंगा क्योंकि वरकफ करने से नहीं होता है उसके लिए आपको डाइट भी बहुत जरूरी है ठीक है तो चलिए इसी तरह से आप हमारे चैनल को फॉलो करते रहें सब्सक्राइब कर दीजिए जय हिंद बंदे मात्रम बान मत्रम थेजिए